नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नेवीज के ऊपर, नेवल पावर के ऊपर। और दोस्तों, जैसा कि माना गया है 2030 तक वही देश सुपर पावर कहलाएगा जिसकी नेवी स्ट्रोंग होगी। तो हम आज इसी का विश्लेषण करेंगे कि नेवीज के लिए क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होती है क्या क्या चीज़ उसके पास होनी चाहिए। और साथ ही दोस्तों 2030 तक क्या स्टेटस रहेगा, कौन सी कंट्रीज़ सबसे आगे रहेंगी और इसमें इंडिया का क्या स्थान होगा, इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों 2030 के अंदर जो सबसे ज़्यादा पावरफुल नेवी होगी, वही वर्ल्ड ऑर्डर को कायम करेगी, वही वर्ल्ड वाइड ब्रॉडर स्टेट कहलाएगी। अभी कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जो इंटरनेशनली पावरफुल हैं और उनके पास एक पावरफुल नेवी है और वे अपनी इन्वेस्टमेंट इसी को मेंटेन करने में लगा रही हैं। वहीं कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जो एमर्ज कर रही हैं और उनका फोकस जो है वो नेवीज के ऊपर है और इसी को वो बिल्ड करने की कोशिश कर रही हैं और इस पावरफुल वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ़ एक चैलेंज के रूप में उभर रही हैं। और दोस्तों, आने वाले समय के अंदर जो यूरोप है, उसकी इकोनॉमी कम होगी और एशिया के अंदर दोस्तों इकोनॉमीज ग्रो करेंगी। तो ऐसे में जो पावर का शिफ्ट होगा वो यूरोप से एशिया तक होगा, क्योंकि कोल्ड वार के टाइम में दोस्तों जो पावरफुल नेवीज कहलाती थी वो मेनली यूरोप की ही थी। लेकिन दोस्तों 2030 तक चाइना और इंडिया जो होगा वो सबसे बड़ी नेवल पावर होंगी इस क्षेत्र के अंदर। और उसके बाद में दोस्तों जापान और साउथ कोरिया को माना जा सकता है जो इसके बाद में पावरफुल होंगी। और दोस्तों जो नेवल पावर को डिसाइड करने का फॉर्मूला है, वैसे तो इसके अंदर कई चीजें आती हैं, लेकिन दोस्तों इसके अंदर सबसे बड़ी बात होगी अगर देखी जाए तो एयरक्राफ्ट कैरियर और ballistic missile submarine. Aircraft carrier की बात करें तो ये एक तरह से ग्लोबल और रीजनल पावर होने का दावा करता है, क्योंकि इससे आप कहीं भी किसी भी जगह पर बहुत से अपने एयरक्राफ्ट ले जाके और अटैक कर सकते हैं और आपका पूरा वर्ल्ड वाइड दबदबा रहता है। वहीं बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन की बात करें तो ये आपको एक सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी देता है, जिसकी सहायता से आप किसी भी सरप्राइज अटैक होने के समय में दूसरे देश पे अटैक कर सकते हो। और दोस्तों 2030 तक ये दोनों चीजें ही एक पैरामीटर होंगी पावरफुल नेवी का। और दोस्तों नेवल पावर के हिसाब से अगर हम कंट्री वाइज बात करें तो सबसे पहला नंबर आता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। 1945 से दोस्तों ये पावरफुल नेवी है और सबसे ज्यादा डोमिनेंट नेवल पावर है। और 2030 तक दोस्तों इसके जो 30 ईयर प्लान है शिप बिल्डिंग का वो आधा पूरा हो चुका होगा और ये अपने Gerald R Ford class aircraft carrier को बना चुका होगा और करंटली निमित्ज क्लास कैरियर को रिप्लेस करेगा। एम्फीबियस शिप की बात करें तो वो भी इसके पास डबल हो चुके होंगे। इसके अलावा इसकी ओहियो बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन को भी उस समय रिप्लेस कर लिया जाएगा। वहीं दोस्तों जो इसके जुमवाल्ट क्लास के क्रूजर हैं वो भी सर्विस के अंदर होंगे। इसके अलावा दोस्तों इसके जो 33 बर्की क्लास के डेस्ट्रॉयर हैं वो भी इसके पास पूरे हो जाएँगे।
इसके अलावा इसके नेक्स्ट जनरेशन वर्जन जो कि डिस्ट्रॉयर का होगा, जिसे लिटोरल कॉम्बैट शिप का नाम दिया जाएगा, वो भी प्रोडक्शन के अंदर आ जाएगा। और दोस्तों 2019 से 2034 तक इसका 300 ऐसे शिप बनाने का प्लान है जो कि यूएस नेवी की सबसे ज़्यादा पावरफुल होंगे। वहीं दोस्तों अगर 2030 में रॉयल नेवी की बात करें जो कि यूके की है, तो ये भी दोस्तों पावरफुल तो होगी लेकिन छोटी होगी। इसके पास दो नए एयरक्राफ्ट कैरियर होंगे, फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट भी उसके ऊपर होंगे और इसके अलावा बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन भी होंगी। और अगर इसके सरफेस शिप की बात करें तो अभी इसके पास 19 डिस्ट्रॉयर और फ्रिगेट है, यानी कि 19 हैं, जो कि और ज़्यादा कम हो जाएंगे और इसके पास 6 टाइप 45 गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर रह जाएंगे और 8 ग्लोबल कॉम्बैट शिप फ्रिगेट रह जाएंगे। इसके अलावा न्यूक्लियर अटैक सबमरीन भी इसके पास सात की संख्या में होंगी। अभी दोस्तों जो यूके की रॉयल नेवी है वो इसके न्यूक्लियर डेटरेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है और इसके पास चार वैनगार्ड क्लास की बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है, जो कि दोस्तों 16 लॉन्च ट्यूब से लैस है, जिसके सहायता से ट्राइडेंट डी फाइव मिसाइल को लॉन्च किया जा सकता है। और दोस्तों माना जा रहा है 2028 तक इसे नई सबमरीन से रिप्लेस कर लिया जाएगा। वहीं मुख्यतः इसके पास दोस्तों दो एयरक्राफ्ट कैरियर होंगे, क्वीन एलिजाबेथ क्लास और दो प्रिंस ऑफ वेल्स, जिसके पास दोस्तों 65,000 टन की डिस्प्लेसमेंट की क्षमता है और इसके ऊपर दोस्तों 50 एयरक्राफ्ट होंगे, जो कि mainly F thirty five B Lightning two fighter aircraft होंगे। इसके अलावा चिनूक और अपाचे हेलीकॉप्टर की भी इसके पास ब्रिगेड होगी। और दोस्तों एम्फीबियस पावर के हिसाब से भी इसके पास ऐसे शिप होंगे जो जो कि 900 की संख्या में रॉयल मेराइंस को कहीं भी लेके जा सकेंगे। वहीं दोस्तों अगर चाइना की बात करें तो पीपल्स लिबरेशन आर्मी नेवी भी बहुत ही पावरफुल होगी। ये अपने करंट 2016 के प्लान के ऊपर काम करके ही 2030 तक पहुंचेगी। इसके पास चार मेजर क्लास के शिप है, जिसके अंदर दोस्तों टाइप 052D जो कि गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, टाइप 054A frigate है और टाइप 056 जो कि कॉर्वेट है और टाइप 071 ये एम्फीबियस ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट ट्रांसपोर्ट के लिए शिप्स हैं। और दोस्तों ये चारों ही डिजाइन अपने अपने हिसाब से लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए रखे गए हैं और 2030 तक ये काफी बड़ी संख्या के अंदर चाइनीज नेवी में शामिल कर लिए जाएंगे। वहीं दोस्तों 2030 तक अगर संख्या के हिसाब से बात करें तो चाइनीज नेवी के पास में दोस्तों 99 सबमरीन, चार एयरक्राफ्ट कैरियर, 102 डिस्ट्रॉयर और फ्रिगेट, 26 कॉर्वेट, 73 एम्फीबियस शिप और 111 मिसाइल क्राफ्ट होंगे। और टोटल अगर इनकी बात करें तो ये 415 शिप बनते हैं और यूएस नेवी के पास 309 ही होंगे। तो उस हिसाब से चाइना की पोजीशन स्ट्रांग होगी। हालांकि दोस्तों इस संख्या तक पहुंचने के लिए चाइना को बहुत ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा, स्पेशली अगर उसके एयरक्राफ्ट कैरियर प्रोग्राम को देखें तो वो ज़्यादा आगे बढ़ता हुआ नहीं दिख रहा, क्योंकि उसके अंदर प्रॉब्लम्स बहुत आ रही हैं और ऐसे शिप्स भी अगर बनाती है तो वो अपग्रेडेड भी होने चाहिए, तभी ये इसका फायदा होगा। वहीं दोस्तों अब बात करें Indian Navy की तो एशिया के अंदर ये सेकंड या थर्ड हो सकती है अगर आप रशिया को काउंट करें।
और दोस्तों इंडिया ने भी अपने बहुत से प्रोग्राम्स को और रिसोर्सेज को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है और 2030 तक ये टॉप फाइव नेवीज के अंदर शामिल हो जाएगी। क्योंकि 2030 के हिसाब से अगर इंडिया का प्लान चलता रहा तो इंडिया के पास तीन एयरक्राफ्ट कैरियर होंगे जो कि विक्रमादित्य, विक्रांत और विशाल के नाम से होंगे और उनके पास 110 से 120 एयरक्राफ्ट भी होंगे और एशिया की ये दूसरे नंबर की नेवी हो जाएगी। और डेस्ट्रॉयर की बात करें तो इंडिया के पास नौ डेस्ट्रॉयर होंगे जो कि गाइडेड मिसाइल से लैस होंगे, जिनके अंदर दोस्तों दो कलकत्ता क्लास के, तीन दिल्ली क्लास के और चार दोस्तों विशाखापट्टनम क्लास के शामिल होंगे। इसके अलावा दोस्तों ये इंडिया की जो अब की संख्या उससे कम होंगे, लेकिन दोस्तों इसके पास जो हल्स होंगे, यानी जहां पर इनकी मेंटेनेंस की जाती है एयरक्राफ्ट कैरियर की या अन्य शिप्स की, वो संख्या में ज्यादा होंगे क्योंकि इसकी इंडिया को वाकया में ही जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा दोस्तों Indian Navy के जो फ्लीट्स के जो फ्रिगेट होंगे वो पहले से ज्यादा मॉडर्न होंगे और इनके अंदर शिवालिक और तलवार क्लास के फ्रिगेट शामिल हैं। इसके अलावा दोस्तों इंडिया को थोड़ा और ज्यादा भी एफर्ट करना पड़ सकता है, जैसे कि देखा जा रहा है पाकिस्तान भी काफी ज्यादा सीरियसली अपनी नेवी को अपग्रेड करने की कोशिश कर रहा है, स्पेशली न्यूक्लियर वेपन सबमरीन की सहायता से। और दोस्तों सबमरीन की बात करें तो इंडिया की अरिहंत क्लास की सबमरीन जल्दी ऑपरेशनल हो सकती है, जो कि पहली बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है और ऐसी तीन सबमरीन और भी प्लान है। इसके अलावा छह सबमरीन की एक फ्लीट और भी प्लान की जा चुकी है। वहीं दोस्तों बात करें रशिया की तो रशिया का प्रोग्राम तो दोस्तों थोड़ा सा ठंडा रहेगा। कारण यह है कि ऑयल प्राइसेस के अंदर काफी ज्यादा गिरावट आ रही है, जो रशिया की इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा कहलाता है। और दूसरा दोस्तों इसने जब से क्रीमिया का एनेक्सेशन किया है तो उसके बाद से इसके ऊपर बहुत ज्यादा सैंक्शन लग चुकी हैं, ज्यादातर दोस्तों यूरोप से और अमेरिका की तरफ से है। इवन अमेरिका ने तो बहुत ज्यादा कोशिश की है कि इसके साथ में बिजनेस ही न हो पाए। तो ऐसे में दोस्तों रशिया जो है वो ज्यादा पावरफुल नहीं होगा, यानी पावरफुल जरूर होगा अपनी मिसाइल्स की वजह से और करंट इन्वेंट्री की वजह से, लेकिन जो इसे अपग्रेड करने का प्लान है और स्पेशली दोस्तों 90 परसेंट चीजों को अपग्रेड करने की जरूरत है, वो शायद उतना ना हो पाए क्योंकि रशिया की जो ग्रोथ है इकोनॉमिक वो बहुत ज्यादा नहीं है और इससे उससे ज्यादा आगे बढ़ने की भी संभावना नहीं है। तो ऐसे में दोस्तों ये नेवीज का एक आंकलन किया गया है कि किस हिसाब से 2030 तक नेवीज होंगी और साथ ही दोस्तों इंडिया एक बड़ी सुपर पावर होगा अगर इसी हिसाब से, जिस हिसाब से इंडिया का अभी प्लान चल रहा है वो चलता रहा। धन्यवाद, जय हिंद।